अलो स्टुटेंट गुड मॉर्निंग आज का हमारा टोपिक है क्वालिटी ओ वाटर चैप्टर नंबर 5 वेस्ट वाटर एंड वाटर सप्लाई इंजिनिरिंग डिसकस करते हैं इसको सबसे पहले बिअंडरोटर की क्वालटी ओर वाटर की होती है वाटर विच इस नौट आपसलूटली पूर एज इट कंटें ख्ले शैंड अग्जे और और ओर गैनिक मैट फे जॉट पर हमारे बास होता है वहाई लूसू करते हैं हमारे बास एबसलूटली प्यूर फोम में और इनॉर अर्गैनिक मेरा पानी के नदर मिल जाने से क्या कर देता है मेरी पानी के अंदर जो भी रहले वर तो इसके अंदर हो क्या कर देते हैं बडा देते हैं श्ननों dış नोट बें कुलोडीड इन दी नाच्यरल रिसॉर्सी यह impurity जो होती है इंकलूड नहीं होती है जो हमारा natural resources होता है water should be free from the harmful impurity जो natural water होता है हमारा वो harmful impurity से उसके अंदर बिल्कुल भी नहीं होती है harmful impurity से free होता है these impurities can be ignored if they are small they are present on the small quantity because they cannot be they cannot cause a big harm to our health यह impurity होती है हम इनको ignore कर देते हैं अगर इनकी presence जो होती है वो small quantity के अंदर हो small quantity के अंदर ignore कर दिया जाता है क्योंकि इनका हमारे health के अपर कोई बड़ा effect नहीं होता और body requires certain element and if they are present in water their removal is not wise हमारी body जो कुछ element की जो पानी के अंदर minerals होते हैं इनकी requirement होती है अगर वो present नहीं होते वाटर के अंदर उनका removal भी हमारे लिए कोई बाइज नहीं होता therefore we remove impurity only into a certain extent so that it may not be harmful to the public जो हम impurity होती है पानी के अंदर उनको बेक certain extent तक ही remove किया जाता है जिससे कि क्या है public के लिए हानिकारक धारम फूल ना हो अब आज इकल देखो भी trend चल रहा है mostly कि आरो लगाते है लोग घर पे रिए sorry water purifier लगाते है water purifier ऐसे हैं जो पानी के अंदर minerals होते हैं जो हमारी बोडी को चाहिए उनको भीव क्या कर देते हैं पानी को हमने अपने पबली के लिए कर देना है पबली के लिए दे देना है ताकि उसका यूज कर सके झाल कर देना है